आप लोग ट्विटर के नए मालिक के बारे में जानते होंगे, जिनका नाम है एलोन मस्क या एलन मस्क के नाम से भी लोग इन्हें जानते हैं। और ट्विटर आप सभी जानते हैं कि एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और जिसकी स्थापना 2006 में हुई थी और इसे हाल ही में इन्होंने खरीद लिया है। तो इनकी एक और कंपनी है जिसका नाम है Neuralink और जिसकी स्थापना जुलाई 2016 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में देखने को मिलेगा। इस कंपनी की तरफ से, एलन मस्क की तरफ से कहा जा रहा है कि बहुत ही जल्द मानव के दिमाग में, इंसान के दिमाग में चिप का उपयोग होना शुरू हो जाएगा। अब आप लोगों के दिमाग में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये चिप का काम क्या रहेगा, ये चिप होती क्या है और इसके फायदे क्या रहेंगे, ये किस तरह से काम करेगी और इसके नुकसान क्या रहेंगे। तो उन सब के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। और ये चिप खासकर आप देखिए दिव्यांगों के लिए काफ़ी मददगार साबित होगी अगर ये ट्रायल सफल रहता है तो। और आप देखते हैं कि किसी दवा का देख लीजिए, वैक्सीन का देख लीजिए, या इस तरह की टेक्नोलॉजी तकनीक का उपयोग या ट्रायल मानव में से, मानव में होने से पहले जानवरों पर किया जाता है। तो ये जो चिप है इसका ट्रायल बंदरों पर किया जा चुका है और बंदरों में सफल भी रहा है। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि इस चिप के ट्रायल से कुछ बंदरों की मौत भी हुई थी ट्रायल करने के समय। ठीक है, ये चिप आप लोग देख भी रहे होंगे एक तरह से ये आप लोगों को। तो इस चिप के बारे में अगर हम लोग बात करें, इसका नाम ही Neuralink chip दे दिया गया है क्योंकि कंपनी जो कंपनी बना रही है इसे, इसका ट्रायल कर रही है, उसका नाम है Neuralink. यह एक artificial intelligent intelligence A I powered microchip है और जो दिमाग की एक्टिविटी को रिकॉर्ड और रीड कर सकती है, आपकी दिमाग की एक्टिविटी को पढ़ सकती है और रिकॉर्ड कर सकती है कि आप सोचते क्या हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या करने के बारे में सोच सकते हैं। और इसकी मदद से लोगों की डिसेबिलिटी, दिव्यांगता को दूर करने में मदद मिलेगी। और इस चिप की मदद से एक पैरालाइज शख्स अपने दिमाग का इस्तेमाल कर स्मार्टफोन यूज कर सकेगा और यूजर्स दिमाग की मदद से हाथ से ज़्यादा तेज से फोन यूज कर सकेंगे। और मस्क ने इस बारे में साल 2016 में बात की थी। एक तरह से आप देखिएगा, आप लोग टीवी चलाते हैं, आप लोग मोबाइल चलाते हैं, आप लोग कंप्यूटर चलाते हैं, तो आप लोगों का दिमाग ही तो सोचता है। पहले दिमाग ही सोचता है कि इस फंक्शन को हमें खोलना है, हमें वीडियो देखना है, हमें कॉल करना है, किसी को लगाना है, या हमें ये चैनल खोलना है।
इस चैनल पर न्यूज़ देखनी है, तो ये सोचता दिमाग ही है। और आप देखते हैं कि दिमाग अगर आप लोग बोल नहीं पाते हैं या देख नहीं पाते हैं तो ये लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल से इस तरह से चिप कनेक्ट हो जाएगी कि आपका दिमाग जो सोचेगा वो उस तरह से आप देखेंगे मोबाइल चलेगा, कंप्यूटर चलेगा। तो उसी की बात हो रही है, ठीक है। ये चिप वायरलेस होगी। क्या होगी? वायरलेस। वायर का काम नहीं रहेगा इसमें। वायरलेस चिप उन बातों को भी पकड़ने में सक्षम होगी जिन बातों को कोई केवल अपने दिमाग में सोच रहा होगा। और मस्क के अनुसार ये चिप खास तौर पर दिव्यांग और नेत्रहीनों के लिए बनाई जा रही है। और ऐसे होगा Neuralink डिवाइस का इस्तेमाल। इस डिवाइस का इस्तेमाल सबसे पहले नेत्रहीनों को उनकी दृष्टि वापस दिलाने के लिए अलावा ऐसे लोगों की मदद के लिए किया जाएगा जो शारीरिक रूप से कुछ भी करने में असमर्थ हैं। और मस्क के अनुसार जन्म से दृष्टि बाधित होने के बाद भी इस डिवाइस की मदद से आंखों की रोशनी को लौट, लौटना संभव हो सकेगा। लोगों की आंखों की रोशनी भी लौट सकती है इस चिप की मदद से। और जैसा कि आपको बताया कि बंदरों पर इसका ट्रायल किया गया था और इसमें आप देखेंगे पिछले साल कंपनी ने बंदर का एक वीडियो शेयर किया था और जिसमें बंदर Neuralink टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे थे और वीडियो गेम खेलते हुए देखा गया था। यानी कि बंदरों में इस चिप का उपयोग पहले किया जा चुका है, उन पर ट्रायल किया जा चुका है और इस चिप की मदद से मदद से बंदरों ने बंदर ने Neuralink टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके गेम, जो वीडियो गेम आप लोग खेलते रहते हैं ना, इसी तरह का एक गेम खेलते हुए दिखाया गया था। और कहते हैं कि इस टेक्नोलॉजी का ट्रायल करते समय एक दर्जन से ज़्यादा बंदरों की मौत हुई थी। और इसी साल फरवरी में आई खबरों के मुताबिक इस चिप के ट्रायल के दौरान पंद्रह बंदरों की मौत हुई थी। और एक रिपोर्ट की माने तो उसके मुताबिक 2017 से 2020 के बीच इस डिवाइस की टेस्टिंग के लिए लाए गए 23 बंदरों में से चिप ई प्लांट के बाद टेस्टिंग के दौरान एक दर्जन से ज़्यादा बंदरों की मौत हो गई थी और जिससे बाद जिसके बाद इस डिवाइस को विवादों का सामना करना पड़ा था। और आप सभी जानते हैं कि हमारे पूर्वज बंदर ही तो रहे हैं, तो बंदरों में आप देखिए बंदरों में आसानी होती है, कोई भी आप देखते हैं कि ट्रायल करना होता है तो। और इस टेक्नोलॉजी से फायदा क्या होगा? मस्क के अनुसार इस डिवाइस की मदद से शारीरिक रूप से किए गए काम से ज़्यादा तेजी से किया जा सकेगा और वहीं इस टेक्नोलॉजी को और एडवांस बनाया जाएगा ताकि इससे दूसरी डिवाइस को भी कंट्रोल किया जा सके।
अब आपके दिमाग में ये सवाल जरूर आ रहा होगा, कितनी सुरक्षित रहेगी ये तकनीक, इसका फायदा होगा या नुकसान होगा। तो एलन मस्क ने इस कार्यक्रम के दौरान बताया कि Neuralink ने बंदरों पर इसका परीक्षण किया है और यह उनमें अच्छे से काम कर रहा है और इससे जुड़े परीक्षणों के नतीजों के सहारे कहा जा सकता है कि यह सुरक्षित और भरोसेमंद है और इस Neuralink chip को इंसानी दिमाग जितने सुरक्षित तरीके से लगाया जा सकेगा उतनी ही आसानी से हटाया भी जा सकेगा इंसान के दिमाग में। 9 अप्रैल 2021 को एलन मस्क ने बताया था कि Neuralink की इस चिप की मदद से एक बंदर आसानी से पोंग नाम का आर्केड गेम खेलना सीख गया था और चौंकाने वाली बात है कि इस चिप की मदद से ही बंदर ने पोंग खेल को सीखना, खेलना सीखा था। और इस Neuralink की चिप की को बाल से भी पतले तारों के जरिए इंसानी दिमाग से जोड़ने का प्लान बनाया जा चुका है और माना जा सकता है कि अगले साल तक इस न्यूरल चिप के जरिए दुनिया के बहुत से लोगों की जिंदगी बदल सकती है। और क्योंकि अगले साल तक एलन मस्क की इस न्यूरल चिप को एफडीए से मंजूरी मिल सकती है। अब आप लोगों के दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि ये एफडीए क्या होता है, इससे मंजूरी क्यों लेनी जरूरी होती है। तो फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की बात हो रही है। इसकी स्थापना 30 जून 1906 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर यूएसए में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और स्वास्थ्य और मानव सेवा विभाग की एक संघीय एजेंसी है। और आप देखते हैं कि एफडीए खाद्य सुरक्षा, तंबाकू उत्पादों, पूरक आहारों, नुस्खे और बिना पर्ची के मिलने वाली दवाओं और टीकों, बायोफार्मास्यूटिकल्स, रक्त आदान, चिकित्सा उपकरण, विद्युत चुम्बकीय विकिरण के नियंत्रण पर्यवेक्षण के माध्यम से सार्वजनिक स्वास्थ्य की सुरक्षा और प्रचार के लिए जिम्मेदार है। तो इससे आप देखिए स्वीकृति लेना जरूरी हो जाता है। आगे हम लोग देखेंगे किस तरह से काम करती है, क्या-क्या फायदे दिखते हैं और जब इंसानी दिमाग में इस चिप का उपयोग किया जाएगा उसके बाद जो रिजल्ट आएंगे उन्हीं के, उन्हीं को देखकर हम लोग कह सकते हैं और अच्छे से कि इसका उपयोग कितना संभव हो पाया, कितने फायदे इसके मिल सके। तो अभी तो यही जानकारी बताई जा रही है, तो मुझे लगा बता देना चाहिए आप लोगों को इस तरह की कोई तकनीक आ रही, टेक्नोलॉजी आ रही है और एलन मस्क ला रहे हैं, क्योंकि आए दिन इनकी कुछ ना कुछ घोषणाएं होती रहती हैं।